तो आज के नई वीडियो में आप सभी का सवागत हैं दोस्तो आज के वीडियो में भी हम लोग एक इंपोर्टेंट बोलर इमर्जेंसी हलनी के बारे में ही डिसकर्शन करेंगे जिसमें हम लोग बात करेंगे कि यह बोलर इंप्लोजन क्या होता है साथ में हम लोग बात करेंगे कि ये जो bowler implosion होता है इसके पीछे क्या region है इसका क्या effect पड़ता है और इसके regarding हमें क्या action लेना पड़ता है या क्या prevention करना पड़ता है ताकि ये bowler implosion ना हो पीछे में जो आपको ये वीडियो देख रहा इसमें आप देख सकते हैं कि bowler implosion जो है वो कितना ज़्यादा खतरनाक है और ये जदी होता है तो कितनी भारी तबाही होगी तो इसी bowler implosion को हम लोग इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे तो वीडियो बहुत informative होने वाला तो वीडियो के साथ बने रहें और यदि आप ही चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करें और bell notification को on करें ताकि इस टाइप का informative वीडियो आपको सबसे पहले मिले तो चली वीडियो करते हैं start तो bowler emergency situation जिसमें हम लोग बात करेंगे bowler implosion के बारे में तो देखिए इससे पहले हम लोग ने जो वीडियो में discussion किया वो bowler explosion के बारे में देखा था जदी bowler हमारा फटता है तो उसके पीछे क्या region क्या effect और क्या उसका prevention होगा अगर वो वीडियो आप लोग ने नहीं देखा है तो description दोसमें उसका link या उपर आई वर्टम ने भी उसका link दे दिया हूँ उसको देख लीजेगा उसको देखने से आपका ये topic और भी अच्छे से clear होगा और यहाँ पर सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि ये जो implosion और जो ये explosion है वो क्या चीजे ठीक है ताकि ये topic जो है वो और भी अच्छे से clear हो पाए तो देखें implosion में जो ये I am यानि इम का मतलब होता है अंदर की और ठीक है तो जब कभी भी अंदर की और बिसपोट होता है ना तो उसको कहा जाता है implosion और जब कभी अगर बाहर की तरफ बिसपोट होता है जैसे आप कोई भी बंग बेगर है अगर देखते हैं तो वो क्या होता है बाहर की तरफ बिसपोट होता है तो उसी को कहा जाता है explosion जो कि हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे इसलिए उस वीडियो पर देख लीजेगा बहुत informative है तो उस वीडियो में हम लोग ने देखा था कि जदी बोलर explosion होता है तो वो कब होगा जदी हमारा furnace pressure जो है वो low-low हो जाए तब अगर अंदर का furnace pressure हो वो low होगा तब भी आपका implosion होगा ठीक है furnace pressure low means dead means कि आपका danger zone में जा रहे हो उसी समय आपका alarm निसीट होता है और उसी समय आपको action लेना है ताकि आपका furnace pressure जो है वो low-low ना जाए low means होगा danger zone और आपका low-low मतलब होगा very very danger अब देखिए इसको हम लोग एक और example से समझ लेते हैं कि यह जो implosion और explosion है वो क्या चीज होता है और हमें कब देखने को मिलता है तो यह देखिए हमारे पास एक डबबा है तो अगर मैं कहूं कि यह डबबा कब फट सकता है तो इसके फटने का दो region हो सकते है ठीक है अरे कहना क्या चाहते हो पहला रिजन को हम लोग समझते हैं कि पहला ये डबा जो है वो कफ़ड़ सकता है तो अभी देखिए अभी ये डबा जो है वो बिल्कुल सुरच्चीत है यानि इसका मतलब क्या है कि बाहर में जो एटमस्फेरिक प्रेशर है और अंदर में जो इसका प्रेशर है डबे का वो अधम पूरा प्रेषर करके भरते जाए और को भरते जाए तो एक समय ऐसा है कि इसके अंदर का प्रेसर बहुत जयादा हाई हो जाएगा और ये डब्बा कि यह वह सहें नहीं प्याइगा तो उस केस में क्या होगा कि वह अंदर से बाहर की तरब कॉंस्टेंटी रखें जो है ऐसा ही है हम लोग बाहर का प्रेशर को हम लोग इसको बढ़ा देते हैं ठीक तो बाहर के प्रेशर को हम लोग कैसे बढ़ा सकते हैं तो देखिए अगर मैं इसको दबा हूँ तो दबाने का इसका मतलब क्या है कि हम इसके उपर प्रेशर डाल रह और अगर बाहर का प्रेसर अगर हाई हो जाएगा तो इसके उपर एक दबाव डालेगा जिसके कारण ये जो है अंदर की तरफ वह बिस्पोट हो जाएगा अंदर की तरफ ये टूट जाएगा उसी को कहा जाता है इंप्लोजन यानि कि जब कभी अगर बाहर की तरफ बिस्प कई बार अपने नीज में देखा होगा लेकिन यह बोलर इंप्लोजन का जो केस होता है वो बहुत ही रेर ही केस में होता है लेकिन फिर भी इसको समझना बहुत जरूरी है ताकि ऐसा एक्सिडेंट ऐसा घटना कभी ना घटे ओके तो आई होब कि इतना तो समझ में आ गया लो होता है तो ये बोलर इस्प्लोजन का खत्रा बढ़ता है तो ये फंस्प्रेसर लो लो होने का क्या क्या रीजन है तो देखिए सबसे पहला जो रीजन है कि sडेलनी फियूल लॉसस अब हम लोग जानते हैं कि बोलर में हमारा कमबर्शन हो रहा ठीक है हमने एक बाईलेस प्रेशोन का खाली जगा अगर बहुत ज़एधा और अगर बहुत ज्यादा निकेटि प्रेशर क्रियेट हो गया तो फर्निस प्रेशर आपका वेरी वेरी लो हो जाएगा जो कि एर जो है वो फर्निस में नहीं जाएगा और जदी आपका एर अगर नहीं जाएगा डेट मिन्स वहाँ पर जो फर्निस प्रेसर है वो नेगेटिव हो जाएगा ठीक है तो उस केस में भी बोलर इंपलोजन का खत्रा बढ़ता है अब यहीं जितने सारे ड्राइब्स होते हैं जैसे PASAFD तो इसमें क्या होता है कि आपका उसको अपरेट करने के लिए डेंपर होता है आईजीव होता है इसकूप होता है या बड़े-बड़े प्लांटू पर आप BFD भी देखेंगे तो यह अगर किसी कारण से माल फंसन कर चाहते हैं खराब हो जाते हैं और किसी कारण से बंथ हो गाए तो उसक्रम केस में आपका जो है आपका फरनेस्ट नहीं चाप आँपाईगा तो उसक्रेज तो उस केस में आपका फर्नेश का पूरा आपन बनेगा ने इस जो है कि बर्नर फेलियर दूरिंग डब बॉलर हमारा जो boiler light up जो होता है बोलर जदी हम लोग start करते हैं तो उस case में हम लोग supportive field के तौर पे आपका burner को लिया जाता है तो burner जब कभी जल रहा होता है और अचानक वो fail कर गया तो that means आपके अंदर जो combustion हो रहा वो नहीं होगा और combustion नहीं होगा that means आपका furnace pressure जो है वो लो जाएगा next bypass boiler interlock and protection तो जदी हम लोग boiler का interlock और protection बाइपास करके रखते हैं तो हमारा furnace pressure low low नहीं जाता है लेकिन अगर ये आपका बाइपास है तो boiler explosion का खत्रा बरकरार रहेगा क्योंकि अगर मान लीजे इन सभी में से कोई भी एक region आ गया और आपका furnace pressure low low की तरफ चला गया तो that means auto trip नहीं होगा यानि auto में बंद नहीं होगा जो की एक implosion का कारण बंद सकता है यह होगे कुछ important region आप समझते हैं कि यह जो boiler implosion होता है तो इसका क्या effect पढ़ता है जैसा कि वीडियो में यह आप देखें कि यह कितना डेंजर एक accident है कितना डेंजर एक fenomena है ओके तो अभी दे हो जाएगा डेट मिन्स आपका जो stream generation है वो interrupt होगा stream generation जो है वो नहीं होगा अगर पावर के लिए बेज रहे तो वह पावर फेलियर होगा पावर generation नहीं होगा आप किसी process के लिए बेज रहे तो वह process stop हो जाएगा तो डेट मिन्स आपका एक huge losses होगा ओके अब next क्या effect अगर bypass condition में रहा और उस case में अगर आपका furnace pressure low लो चला गया डैट मिन्स वहाँ पर एक severe damage of main and machine होगा वहाँ पर जो होगा वो बोईलर implosion होगा और boiler implosion के कारण वहाँ पर severe damage and main and machine होगा plant पूरा एकदम प्लांट हो या चाहें factory हो वहाँ पर पूरा छतिक रस्त हो जाएगा व तो वहाँ पर बहुत ज्यादा आपका main and machine का छती पहुंचेगा जो भी worker से जो भी engineer से उनकी वहाँ पर अगर sport पर है तो मृत्त भी हो सकती है ओके तो इसलिए इस बोलर implosion को रोपना बहुत जरूरी है किसी भी case में आपका boiler implosion जो है वो नहीं होना चाहें तो चलिए देख आपका fuel जो है वो suddenly loss हो जाता है सदनली आपका fuel है वो furnace में जाता है किसी कारण से रूख जाता है तो उस case में आपका furnace draft है यानि कि जो furnace pressure है उसको आपको maintain करना है उसको आपको हलका जो आपका जो negative जा रहा था उसको positive के तरफ लाना है ठीक है जितना पहले maintain कर रहे थे उसके आसपास लाना है नेश्ट जो है maintain draft if any positive drive tip आप जैसे आपका कोई भी positive drive tip हो जाता है ऐसे हो PA हो या FD है तो उस case में आपका furnace draft जो है वो negative जाएगा तो उस draft को भी आपको maintain करना है नेश्ट है smooth operation तो जो भी bowler dex engineer होते हैं उनको जो bowler operation करना है वो smoothly करना है और इसके regarding हमारा bowler smooth operation होता रहा है तो जब कभी आपका बोलर जो है वो shutdown में जाता है या आपका maintenance में जाता है तो उस case में आपके जो भी drive से IGV है डेमपर है आपका सभी जो है उसका proper maintenance होना चाहिए ताकि वो smooth operation होता रहा है normal operation के दोरान उसमें कोई भी problem ना है नेश्ट है careful during bowler light up तो आपका जो जो एक activity है वो एक critical activity है तो उस समय तो आपको पूरा आपका bowler light up के दोरान ही careful रहना है ताकि आपका डाप नहीं positive जाए और नहीं negative जाए इसलिए इसके उपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है बोलर light up के उपर तो उसको भी आप देख लिजेगा बोलर light up से related आपका funda clear हो ठीक है तो यह चीज है मतलब हमको किसी भी case में अगर आपका furnace pressure low low जा रहा है that means आपका furnace pressure को आपको maintain करके आप जितना maintain कर रहे हैं तो पहले उसके आसपास लाना है ताकि जो है आपका furnace pressure जो है वो low low की तरफ ना जाए ओके आप next जो है कि bowler interlock and protection healthy आपका किसी भी कारण से आ आपका bypass नहीं होना चाहिए अगर bypass है that means आप rix zone में हो और हो सकता है कि जब कभी यह bypass condition में हो तो यह कोई भी आपका region जो है वो आ सकता है और आपका furnace pressure जो है वो low low जा सकता है और उस समय अगर auto trip नहीं हुआ that means आपका bowler जो है वो implosion हो सकता है तो इसलिए bowler interlock and protection healthy होना I hope कि यह वीडियो आपके लिए काफी informative रहा होगा वीडियो कैसा लगा comment box में जरूर बता है और वीडियो अच्छा लगा तो please वीडियो को like जरूर करें आपका एक लाइक हमें ऐसा ही और कहीं सारे वीडियो बनाने के लिए motivate करता है I hope कि आप इससे समझे होंगे मिलेंगे इस वीडियो में तब तक के लिए जय हिंदे